एक अप्रेल साल के 365 दिनों में अकेली ऐसी तारीक है जिस दिन लोग बुरे से बुरे मजाक का भी बुरा नहीं मानते इस तारीक को लोग अप्रेल फूल डे के इतोर पर मनाते हैं जो इस बार रविवार को पढ़ रहा है हिंदी में इसे महा मूर्ख दिवस भी कहते हैं इस दिन लोग अपने दोस्तों और सगे संबंधियों को मूर्ख बना कर खुश होते हैं हालांकि ये सिर्फ हसी मजाक के लिए होता है तो आईए हम आपको बताते हैं अप्रेल फूल डे की शुरुआत कब हुई और इसे क्यों म बनाया जाता है माना जाता है कि लोगों को फूल बनाने वाले दिन अप्रेल फूल डे की शुरुआत 14 सदी में हुई थी बिटेन के कवी जियोफी चोसर की किताब की कहानी नंस्पिट्स टेल के मुताबिक इंग्लेंड के राजा रिचर्ड दूतिय और बोहेमिया की रानी एनी की सगाई की तारीक 32 मार्च गोशित कर दी गए जिसे वहां की जनता ने सच मान लिया और मूर्ख बन बैठे तब से 32 मार्च यानी एक अप्रेल को अप्रेल फूल डे के रूप में मनाया जाता है वहीं एक दूसरी कहानी के मताबिक प्राचीन यूरोप में हर वर्ष एक अप्रेल को मनाया जाता था हालांकि 852 में पोप ग्रेगोरी 13 ने नया कलेंडर अपनाने के निर्देश दिये जिसमें नया साल एक जनवरी को मनाया जाने के लिए कहा गया इसके बाब दूत कुछ लोग एक अप्रेल को ही नया साल मानते थे जिन्हें मूर्ख समझ कर मजाक उड़ाया जाने लगा तो अप्रेल फुल डेका आप भी मजा लें और सोचल मीडिया पर खूब शेयर करें जोग लेकिन ध्यान रखें आपके मजाक से किसी को नुकसान नहों